हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ खस्ता और क्रिस्पी पालक पूड़ी की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। बिना देरी करते हुए आइए वीडियो शुरू करते हैं। पालक की पूड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पालक ले लिया है। इसको मैंने अच्छे से धो करके ले लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पे मैंने एक बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दी है। अब हम इस बर्तन में सारे पालक को डाल देंगे और इसे ब्लांच कर लेंगे। सारे पालक हमारे उबल चुके हैं। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। एक बर्तन में हमने ठंडा पानी ले लिया है और सारे पालक को हम इस ठंडे पानी में डाल देंगे ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए और कलर बनी हुई रहे। हमने इसे निकाल लिया है। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। पालक हमारी ठंडी हो चुकी है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें सारे पालक को हम डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च, जार का ढक्कन लगा के अब हम इसका फाइन पेस्ट तैयार करेंगे। इसमें पानी ना डालें। ये लीजिए, हमने इसे पीस के तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस पे। अब हम एक बाउल लेंगे, उसमें एक कप गेहूँ का आटा डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें वन टेबल स्पून धनिया powder, half table spoon red chilli powder, half table spoon हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून जीरा, वन टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन को हाथों पे इस तरीके से क्रश करके डालें, इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी। वन टेबल स्पून सूजी, इससे पूड़ियों में क्रिस्पीनेस आएगी। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग टू टेबल स्पून ऑयल। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमने जो पालक का पेस्ट कर, तैयार करके रखा हुआ था ना, इसे इसमें डाल देंगे। सारे पेस्ट को इसमें डालते हुए हम इसका डो तैयार करेंगे। ध्यान रहे, हमें इसमें पानी नहीं डालना है। अगर आपको लगे कि ज़रूरत के पानी की ज़रूरत है, तभी आप इसमें पानी डालें। कोशिश करें कि आप पालक के पेस्ट से ही आप इसका डो तैयार कर लें।
ये आप देख सकते हैं, हमने इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। पालक के पेस्ट से ही हमारा डो तैयार हो गया है। ये आप देख सकते हैं। ये लीजिए, आटा हमारा तैयार है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रहने देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं। आटा भी हमारा सेट हो चुका है। ये देखिए, अब हम इसे इस तरीके से करते हुए इसकी छोटी छोटी लोई काट लेंगे। इस तरीके से आप छोटी छोटी लोई काट लें। ये लीजिए, हमने सारी लोई काट के रख ली है। अब हम इसे हथेलियों के बीच में रखते हुए इसे गोल बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप बना ले। सारे लोई को हम इसी तरीके से बना के रेडी कर लेते हैं। ये लीजिए, सारी लोई हमने बना के तैयार कर ली है। अब हम एक चकला ले लेंगे। उसके बाद हम एक एक लोई लेकर के चकले पे हम बेल लेंगे। चकले पे आप थोड़ा सा लोई को लेकर के इस तरीके से मिक्स करके, मिला करके आप बेल ले। सूखा आटा डस्ट ना करें। इस तरीके से आप इसे बेल लें। ये देखिए, इस तरीके से आप पूड़ी बेल के तैयार कर ले। इसी तरीके से मैं सारी पूड़ी बना के तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, सारी पूड़ियों को हमने बेल के तैयार कर ली है। अब चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पे मैंने तेल गर्म होने के लिए दे दी है। अब हम इसमें पूड़ियों को डालते जाएँगे और इस तरीके से इसे तलते जाएँगे। ये देखिए, इस तरीके से आप पूड़ियों के ऊपर तेल डालते जाएँ। ये देखिए, ये अपने आप फूलती जाएगी। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये पूड़ी हमारी फूल गई है। अब हम इसे इस तरीके से पलट देंगे। ये कितनी फूली फूली हमारी पूड़ियाँ बनके तैयार हुई है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं कितनी फूली फूली गुब्बारे की तरह हमारी पूड़ी फूल के तैयार हुई है। ये देखिए, अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से हम दूसरा भी तल लेते हैं।
हमें इसे दबाना नहीं है, बस इसके ऊपर इस तरीके से तेल को डालते जाना है। ये देखिए, इस तरीके से आप तेल डालते जाएँगे ना, पूड़ियाँ अपने आप फूलती जाएगी। ये देखिए ये देखिए, कितने अच्छे से ये फूल गई है। अब हम इसे पलट लेंगे इस तरीके से। गैस का फ्लेम हमें ज़्यादा हाई नहीं करना, ये नहीं कि बस डाले और पूड़ी जल गई, वैसा तेल हमें गर्म नहीं चाहिए। लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे तल लेना है। दूसरी पूड़ी भी हमारी हो गई है, इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से मैं सारी पूड़ियों को तल के तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए, सारी पूड़ियों को हमने तल के तैयार कर लिया है। अब चलते हैं प्लेटिंग करने के लिए। ये लीजिए, हमारी खस्ता क्रिस्पी पालक पूड़ी बन के बिल्कुल रेडी है। मैं इसे आलू की सब्जी और अचार के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे ऐसे भी चाय के साथ खा सकते हैं। ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही अच्छी। एक आपको मैं इस तरीके से करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी पूड़ी बन के तैयार हुए है। आपको मैं इसको तोड़ के भी इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी पूड़ी हमारी बन के तैयार हुई है। मेरे इस तरीके से आप पालक पूड़ी बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी, बहुत ही डिलीशियस। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.